हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका PHARMAHUTS में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फार्मास्यूटिक्स सेकंड के कुछ IMPORTANT QUESTIONS के बारे में। क्वेश्चंस बताने से पहले आपको बता दूं कि ये सब सारे क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं, ये नहीं है कि ये सारे क्वेश्चन से पूछे जाएंगे, लेकिन हाँ, इसमें से 70% क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपसे एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। वजह यह है क्योंकि अक्सर यही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इस वजह से इन्हें इंपॉर्टेंट बताया जाता है। तो फ्रेंड्स, कोई भी 100% नहीं बता सकता है आपको कि क्या पूछा जाएगा, और ऐसा बताने वाला केवल वही बता सकता है जो इसने एग्ज़ाम का क्वेश्चन पेपर बनाया हो। ठीक है, तो हम केवल गेस कर सकते हैं कि क्या आ सकता है, और ऐसा नहीं है कि आपको केवल वही पढ़ना है, आपको उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें पढ़नी पड़ती हैं। तो इस वजह से केवल ये देख करके यही क्वेश्चंस केवल ना पढ़ें, और भी चीज़ों को पढ़ें जिससे आपका और अच्छा नंबर आए। इतना तो मैं कह सकता हूँ कि इतना पढ़ने के बाद आप आसानी से पास हो सकते हैं, आपका बिल्कुल बैक नहीं लगेगा। तो चलिए देखते हैं कि फार्मास्यूटिक्स सेकंड में कौन-कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं जो कि आ सकते हैं। ये सेकेंड ईयर का टॉपिक है, अभी याद रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो चैप्टर है, ये चैप्टर है प्रिस्क्रिप्शन। इसके इससे जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है, इससे जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, वो आता है कि what is the prescription, write a note on the part of the prescription. 8 number में आ सकता है, 16 नंबर में आ सकता है। प्रिस्क्रिप्शन का आपको फिगर बनाना पड़ेगा। अगर फिगर बनाने का मतलब उसका आरेख बनाना पड़ेगा, अगर वो, अ, 16 नंबर में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। कभी-कभी केवल प्रिस्क्रिप्शन पूछ लेते हैं 4 नंबर में कि प्रिस्क्रिप्शन क्या होता है, कभी-कभी 4 नंबर में उसके पार्ट्स के बारे में पूछ लेते हैं। तो ये क्वेश्चन अक्सर आता है, इस वजह से हमने ये क्वेश्चन बनाया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर पे। तो अगला चैप्टर क्या है दोस्तों? अगला चैप्टर होता है इनकम्पेटिबिलिटीज ऑफ द प्रिस्क्रिप्शन। ठीक है, ये चैप्टर का नाम है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में इसमें कौन-कौन सा क्वेश्चन मुख्य रूप से पूछा जाता है। Define the pharmaceutical incompatibility, pharmaceutical incompatibility क्या होती है, and describe the various type of the pharmaceutical incompatibility. ये 16 नंबर का क्वेश्चन है। अब आपको बताऊं कि तीन प्रकार की फार्मास्यूटिकल इनकम्पेटिबिलिटी होती है, आपको बताया भी गया है, फिजिकल, केमिकल और थेरापेटिक, जिसमें केमिकल, अ, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों के मुकाबले। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, केवल केमिकल पूछा जाएगा, तो ऐसा नहीं है। इस तरह का क्वेश्चन भी आ सकता है 16 नंबर में। और फिजिकल, केमिकल और, अ, थेरापेटिक तीनों पूछा जा सकता है, अलग-अलग पूछा जा सकता है, एक में पूछा जा सकता है, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट की बात करें तो केमिकल है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर के ऊपर। तो अगला चैप्टर आपका है पोसोलॉजी। तो पोसोलॉजी से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं शॉर्ट आंसर टाइप में, क्योंकि लॉन्ग आंसर बता रहे हैं। तो लॉन्ग आंसर के लिए मुख्यतः आपसे मेनली ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि discuss various methods of the calculation of dosage form adult to children. मतलब एडल्ट डोज से चिल्ड्रन डोज बनाने के लिए कौन-कौन सी मेथड्स होती हैं कैलकुलेशन की, वो सारी मेथड्स के बारे में आपको लिखना होता है। 8 नंबर का क्वेश्चन पूछता है, लेकिन आपको बताऊं ये बहुत कम पूछा जाता है। खास करके 4 नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछता है, डायरेक्टली पूछ लेता है कि भैया आप बताओ कि, अ, कौन-कौन से मतलब कैलकुलेशन के फार्मूले होते हैं, ठीक है, वो फार्मूले का नाम लेकर के पूछता है। इससे और भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इससे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि वेटनरी डोज को प्रभावित करने वाली कारक के नाम बताओ, मतलब और कैसे क्वेश्चन कि वो फैक्टर्स बताइए जो कि डोज को अफेक्ट करते हैं। सब ये भी क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, लेकिन आप समझ लीजिए और इसको रट लीजिएगा, इसको भी ये भी क्वेश्चन आता है कि वो कौन-कौन से फैक्टर्स होते हैं जो कि डोज को अफेक्ट करते हैं, तो ये ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसको मैंने लिखा नहीं है लेकिन ये याद रखना आप, मैं बोल रहा हूँ तो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर पे। तो अगले चैप्टर में हम पढ़ने लगते हैं। तो यहाँ पे हम पढ़ते हैं डिस्पेंस्ड मेडिकेशंस के बारे में, जिसमें सबसे पहली चीज़ जो होती है वो पाउडर होती है। तो पाउडर के बारे में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ये है कि give the classification of the powder and write a note on the method of dispensing of the powder. इसमें एक चैप्टर और आता है वेइंग मेथड। तो वेइंग मेथड में आ, मतलब कैसे भार को नापते हैं, इसका वीडियो हमने बनाया हुआ उसको भी देख लीजिएगा। उससे भी कभी-कभी चार या पाँच, चार या आठ नंबर के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोग ज़रूर देखिएगा जो मैंने पाउडर के बारे में बताया है। तो नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट चैप्टर जो होता है वो होता है monophasic liquid oral dosage form. Actually यहाँ पे डोजेस फॉर्म ही लिखा गया, ओरल डोजेस फॉर्म चैप्टर का नाम है। और इसमें आपको क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, मुख्यतः इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है classify the monophasic liquid dosage form for internal और एक्सटर्नल एडमिनिस्ट्रेशन। देखो मैंने यहाँ पे दोनों लिखा है, इंटरनल और एक्सटर्नल, तो आपसे ज़्यादातर इंटरनल पूछा जाता है, एक्सटर्नल नहीं पूछा जाता है, क्योंकि मैंने लिख दिया है आप, क्योंकि वजह ये लिख इसलिए लिख दिया है, हो सकता है पूछ लिया जाए, लेकिन बहुत कम चांसेस हैं एक्सटर्नल पूछने के। तो क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि classify the monophasic liquid dosage form for internal administration and which type of the colour, flavours and sweeteners are used in the formulation. ठीक है, ये मोनोफेजिक लिक्विड डोजेस फॉर्म में इंटरनल यूज के लिए कौन-कौन से डोजेस फॉर्म होते हैं तथा उनके फ्लेवर, उनके स्वीटनर्स और उनका फार्मूलेशन कैसे किया जाता है। तो डायरेक्टली इसमें इस तरह से पूछा जा सकता है या पूछ सकते हैं किसी एक का नाम दे दिया, जैसे सिरप का नाम दे दिया, इलिक्सर का नाम दे दिया, उसके बारे में पूछ लिया। तो लगभग जो स्वीटनर्स हैं, फ्लेवर्स हैं और उसका फार्मूलेशन है लगभग एक जैसा होता है, ठीक है। इसका भी वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके देख लीजिएगा चैनल पे, आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला जो चैप्टर है वो है आपका Biphasic liquid dosage form. Biphasic liquid dosage form में लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं क्योंकि इमल्सन और सस्पेंशन है। तो पहला जो क्वेश्चन है वो सस्पेंशन से है, क्या है कि what are the suspension, discuss the different type of the suspension and their method of the preparation. मतलब सस्पेंशन क्या होती है, कितने टाइप के होते हैं और उनको जो प्रिपरेशन की मेथड है वो क्या है। ये वीडियो भी मैंने बनाया हुआ है, वहाँ पे वीडियो चैनल पे जाइएगा आपको मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा इसके बारे में कि ये क्या होते हैं। फर्स्ट ईयर में भी आपने पढ़ा होगा सस्पेंशन के बारे में, वही सारी चीज़ें यहाँ पे भी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि difference between the flocculated and deflocculated suspension, ये अक्सर चार नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इमल्सन से, जो कि है write a note on the emulsion and its type and also discuss in the detail method of the preparation of the emulsion. देखो मैं आपको बताऊं, इमल्सन और सस्पेंशन से एक क्वेश्चन जरूर आता है। जो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है तीन, उसमें से एक क्वेश्चन हर साल आता है, उसको जरूर पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट अगले चैप्टर पे बढ़ते हैं। अगला चैप्टर क्या है आपका? अगला चैप्टर है semi solid dosage form. Semi solid dosage form से मुख्यतः क्वेश्चन पूछा जाता है write a note on the type types of ointment base. Ointment base कितने प्रकार के होते हैं, उसके प्रकार uh, कितने होते हैं, मतलब उसके बारे में आपको नोट बनाना है, उसके बारे में लिखना है। दूसरा क्वेश्चन आता है describe the various type of the suppositories base. देखो फिर मैं बोलूँगा कि ऐसा नहीं है यही क्वेश्चन पूछा जाता है, इसके अलावा भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन जो ज़्यादातर क्वेश्चन आए हुए हैं उसी को हम आपको बता रहे हैं। तो ये भी है ऑइंटमेंट बेस और सपोजिटरी बेस के बारे में आपको लिखना होता है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। नॉर्मली ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि what is ointment, ointment क्या होते हैं, ऑइंटमेंट बनाने की मेथड क्या होती है। तो पूछने को तो भैया कुछ भी पूछ सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको बताया जाता है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर पे। अगला चैप्टर आपका है डेंटल प्रोडक्ट या हाँ, डेंटल एंड कॉस्मेटिक प्रिपरेशन। इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो है पहला question write a note on the dental product, या ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं कि write a note on the dentifrices. और फिर इसी में ऐसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि ज़्यादातर जो चीज़ पूछी जाती है लॉन्ग आंसर में वो बैनिसिंग क्रीम या फाउंडेशन क्रीम होती है, दोनों एक ही होती है। तो बैनिसिंग क्रीम या फाउंडेशन क्रीम होती है, तो आपसे पूछ लेते हैं कि write a note on the vanishing cream और foundation cream and how to make it, ठीक है, मतलब इसका फार्मूलेशन क्या है, इसके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट इसी में क्वेश्चन, इसी चैप्टर में क्वेश्चन आता है कॉस्मेटिक प्रिपरेशन में, जो लॉन्ग आंसर में आता है। शॉर्ट आंसर में बहुत सारे आते हैं, लेकिन लॉन्ग आंसर में what are the shampoos, briefly discuss about the formulation of the formulation and function of the shampoos, ये भी क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। अक्सर का मतलब हमने देखा दो चार साल में दो बार पूछा गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला जो आपका चैप्टर है वो है sterile dosage form. Sterile dosage form से जो हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है चार नंबर में और आठ नंबर में, या केवल चार नंबर में, कभी कभी आठ नंबर में, वो क्वेश्चन है। देखिएगा, write note on the sterile testing of the sterile product. Sterile product की स्टेराइल टेस्टिंग क्या होती है और कैसे की जाती है, इसमें से आपको या तो आठ नंबर में क्वेश्चन पूछा जाता है या कभी-कभी चार नंबर में क्वेश्चन तो हमेशा पूछा जाएगा। चार नंबर में इतना समझ लीजिए, अगर आठ नंबर में आ गया तो ठीक है, नहीं तो चार नंबर में ये question same to same question आएगा आपका। उसमें दे देंगे कुछ, जैसे क्लैरिटी टेस्ट क्या होता है, ठीक है, पैरोजन टेस्ट क्या होता है, तो वो चार नंबर में दे देंगे उसको लिखने के लिए। तो इसको तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि आपका चार नंबर का कन्फर्म हो जाएगा। नेक्स्ट इसी चैप्टर से क्वेश्चन आता है कि discuss the characteristic of an ideal vehicle of the parenteral product. मतलब किसी भी पेरेंटल की जो व्हीकल होता है उसके आइडियल कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ, और अगला चैप्टर जो है वो आखिरी चैप्टर आपका ऑप्थेल्मिक प्रोडक्ट। इससे कौन सा क्वेश्चन आता है? इससे क्वेश्चन आता है what are the ophthalmic product, discuss the various desired quality of the ophthalmic product. Ophthalmic product मतलब आंखों में डाले जाने वाले प्रोडक्ट क्या होते हैं, उनकी क्या डिजायर्ड क्वालिटी होती है। तो ये लास्ट क्वेश्चन था आपका। तो लगभग सेवेंटी परसेंट क्वेश्चंस इसमें से आएंगे, इतना याद रखिएगा। और ये बहुत ज़्यादा मायने रखता है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। देखिएगा आप तो अच्छे से तैयारी कर लेंगे तो आपका अच्छा नंबर आ जाएगा। नेक्स्ट अब हम देखते हैं कुछ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जो कि अक्सर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, वो क्या-क्या हो सकते हैं। अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन इतने ज़्यादा हैं बुक में, लेकिन फिर भी हमने बहुत ही कम सेलेक्ट किए हैं और वो ही सेलेक्ट किए हैं जो लास्ट चार साल में आए हैं, फोर ईयर में जो लास्ट आए हैं उन्हीं को हमने सेलेक्ट किए हैं। वो क्या-क्या है? यंग्स एंड लिंक्स फार्मूला, ऐसे मैंने कहा ना कि डायरेक्टली ऐसे पूछ लेता है, चार नंबर में आता है तो चार नंबर में आएगा तो आपको फार्मूला लिखना पड़ेगा और फार्मूले के साथ में उसका एग्जाम्पल लिखना पड़ेगा। गार्गल एंड माउथ वॉश के डिफरेंस लिखना है, टाइप्स ऑफ ऑइंटमेंट पूछ लेता है, लिपस्टिक के बारे में, डस्टिंग पाउडर के बारे में, ग्रेन्यूल्स इत्यादि के बारे में पूछता है। यूटेक्टिक मिक्सचर क्या होता है इसके बारे में पूछता है। यूटेक्टिक मिक्सचर क्या होता है जल्दी से बता दूं कि जब आप दो ऐसे पदार्थों को मिलाते हो जिनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, तो जैसे इनको मिलाते हो तो कुछ रिएक्शंस होती हैं और ये मेल्ट हो जाते हैं, मतलब इनको पाउडर बनाना होता है लेकिन ये मेल्ट कर जाते हैं, तो इसको हम बोलते हैं यूटेक्टिक मिक्सचर, ऐसे मिक्सचर को, ठीक है। नेक्स्ट है cold cream, hair remover, deodorant and antiperspirant, difference between ointment and paste, difference between liniment and lotion, ये सब चार नंबर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। Eye ointment and hygroscopic substance. Hygroscopic substance ऐसे होते हैं जो ऐसे आप रख दोगे तो मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेते हैं इन्वायरमेंट से, ठीक है, उनको बोलते हैं हाइग्रोस्कोपिक सब्सटेंस। तो ये सारी चीज़ें चार नंबर पे पूछी जाती हैं, इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। एक अलग तरह का क्वेश्चन आता है जिसको मैंने तो बताया नहीं है, एक अलग तरह का क्वेश्चन जिसमें आपको दवा दे दी जाती है, उसके डोज के बारे में बताया जाता है, पूछा जाता है कि इसकी डोज क्या होती है एडल्ट में। वो एक्चुअली पोसोलॉजी का टॉपिक है, उसी में से चार चार नंबर में क्वेश्चन या दो दो नंबर में क्वेश्चन आते हैं। और एक अलग टाइप का क्वेश्चन आता है जो कि एब्रिविएशन होता है, एब्रिविएशन दे देते हैं। और जो नेक्स्ट है देखिएगा, एब्रिविएशन में क्या होता है कि कुछ एब्रिविएशन देते हैं आपको, उसका लैटिन वर्ड और उसका इंग्लिश वर्ड लिखना होता है। तो एक्चुअली जैसे आपका बी आई डी है, मिथ है, आई सी, एल्टर्स एंड कैपिएट। देखिए ये टेरेंडाई, ये जो है जो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ये तीन साल या चार साल पिछले जो पेपर हुए हैं उसी के मैंने सेलेक्ट किए हैं, बस सेम टू सेम वही हमने यहाँ पे रख दिया है। तो इसके अलावा भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इसी को बताने के लिए हमने ये वाला क्वेश्चन रखा है, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट है S O S P P A T I D H S. इसके मीनिंग्स क्या होंगे, मैंने इंग्लिश मीनिंग लिखा है, लैटिन मीनिंग नहीं लिखा है। तो इंग्लिश मीनिंग में बी आई डी का मतलब ट्वाइस डेली, मिड का मतलब स्टैंड, आई सी का मतलब इंटरचेंज, एल सी मतलब एवरी अदर आवर, ठीक है। कैपिट का मतलब टेक, टर्न डाई का थ्री टाइम्स अ डे। और उसके बाद फ्रीली, एस एस मतलब if there is a need, अगर उसको ज़रूरत है। पी पी ए का मतलब होता है सेक द बोतल, अगर किसी भी बॉटल पे पी पी ए लिखा है तो इसका मतलब उस बोतल को सेक करके पीना होगा। किसी भी आप सस्पेंशन की बोतल पे देखेंगे तो उसको सेक करके पीना होता है। टी आई डी का मतलब टर्न डाई होता है, यहाँ पे जो आपने देखा टर्न डाई वही है, three times in a day. H S का मतलब एट अ बेड टाइम। तो ये जो मैंने आपको बताया, ऐसा नहीं यही पूछा जाएगा, इसके अलावा भी पूछा जा सकता है। तो एब्रीविएशंस आप ज़्यादातर याद करिए। कैसे याद करेंगे, रोज़ पाँच पाँच याद करिए, छः छः याद करिए, आपके पास बहुत टाइम है, इतने टाइम में आप बहुत कुछ याद कर पाएंगे। बाद में जब आप प्रिस्क्रिप्शन पढ़ने लगेंगे तो ये एब्रीविएशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होंगे आपके लिए, मज़ा आएगा, ठीक है। इसको आप समझे रहोगे तो आप आसानी से कोई भी वो समझ सकते हो प्रिस्क्रिप्शन। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ IMPORTANT QUESTIONS जो कि फार्मास्यूटिक्स सेकंड के हैं। इंपॉर्टेंट का मतलब है कुछ इंपॉर्टेंट है जो अगर आप पढ़ेंगे तो अच्छा नंबर आ सकता है आपका, तो इसको पढ़ जरूर लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि सत-, सत्तर प्रतिशत यही पूछ लिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा भी आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि नॉलेज ज़रूरी है, अगर पढ़े रहोगे तो बाद में काम आएगा। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा। Thank you.